हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel Stock Market Updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अगेन TTML SHARE के बारे में। TTML SHARE में अब वही जैसा आप थंबनेल में देख रहे हो, खेला होबे मीन्स खेल होना शुरू हो चुका है लगातार। अगर मैं दो दिन की बात करूं तो दो दिन से लगातार जो शेयर है वो Lower Circuit में लोक होता हुआ हमें दिख रहा है। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको पहले भी वीडियोस में वारन किया था कि ये जो शेयर है इसमें जब Lower Circuits लगने शुरू होंगे तो इतने भयानक होंगे कि आप लोगों का जो पैसा है वो आपके आंखों के सामने ही ख़त्म होगा। तो दोस्तों, अभी कल अगर मैं मंडे की बात करूँ और आज की बात करूँ, लगातार दो दिन से हमें इस शेयर में Lower Circuits देखने को लगे हैं। शेयर अपने 52 वीक हाई जो 189.10 का लगाया था उससे 170 तक आ चुका है। अब लगातार क्यूरीज आ रही हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि क्या ये शेयर 100 के पास जाएगा या 100 से नीचे जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर मैं इसके पिछले एक महीने की बात करूं तो आप देख सकते हो एक महीने पहले ये शेयर 84 रुपीज़ का होता था, मीन्स डबल यहाँ से हो चुका है। छः महीने की बात करूं तो 411% के रिटर्न्स। एक साल पहले तो ये शेयर सात रुपये का होता था और इसने 2000% से ऊपर के रिटर्न्स अपने निवेशकों को दिए हैं। चार्ट पैटर्न में आप यहाँ देख सकते हैं कि जब ये शेयर 54 पर गया था उसके बाद ये 37 6 के लेवल तक टूटा था, लेकिन उसके बाद ये थोड़े दिन कंसोलिडेटेड फेज में चला गया था। उसके बाद से दोबारा इसमें वी शेप रिकवरी हमें देखने को मिली थी। तो दोस्तों, अभी भी ऐसा कुछ शायद आगे हो सकता है। अभी जो शेयर है वो और भी इसमें गिरावट आ सकती है। उसके बाद से ये जो शेयर है वो बाउंस बैक कुछ टाइम कंसोलिडेटेड फेज में रह के कर सकता है। तो जो भी निवेशक इस स्टॉक में अभी मीन्स जिन्होंने हायर लेवल पर ये ख़रीद लिया है तो वो प्लीज़ वेट करें। वेट ही उनके पास ऑप्शन है, दूसरा कोई चारा नहीं है। और हाँ, जो निवेशक इसमें अच्छे खासे प्रॉफिट में बैठे हैं, मीन्स जिन्होंने सौ रुपये से नीचे या बीस तीस चालीस के लेवल पे बाय किया है, वो इसमें कम से कम अपनी जो कैपिटल है उसको सेव कर सकते हैं और जो बाकी रेस्ट बच जाता है उसको मार्केट में छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों TTML SHARE में आई थिंक ऐसा ही होगा कुछ। अभी ये मीन्स एक सौ, डेढ़ सौ से सौ से तो नीचे आराम से आ सकता है, उसके बाद कुछ टाइम कंसोलिडेटेड फेज में रह सकता है, उसके बाद अगेन इसमें हमें वी शेप रिकवरी देखने को मिल सकती है। आगे दोस्तों जैसे आप सभी को पता है टाटा का जो ये शेयर है ये इतना मीन्स इसमें इतने निवेशक क्यों लगातार बढ़ रहे हैं, क्यों इसका इतना क्रेज आप लगातार रिटेल इन्वेस्टर्स में बढ़ रहा है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो शेयर है, ये जो फाइव जी कनेक्टिविटी है, इन चीज़ों में मीन्स कनेक्टिविटी के लिए ये यूज़ होता है। ये जो कंपनी है इसके लिए काम कर रही है। और जो टाटा है उसका ये एम है कि इंडिया के अंदर जो ये चीज़ें होती हैं नेटवर्किंग से इशू, वो इसको बिल्कुल सस्ते रेट्स पर लेकर आना चाहते हैं ताकि आम जो पब्लिक है उस तक ये चीज़ें आसानी से पहुंच सके। तो TTML जो शेयर है, जो ये कंपनी है, वो इस फील्ड में लगातार काम कर रही है। ये सस्ते पैक्स, इसके अलावा जो सेफ मीन्स सेफ्टी फर्स्ट, इन चीज़ों को लेकर ये आगे बढ़ रही है। इसके अलावा आप सभी को पता है कि जो टाटा है वो शायद 2022-23 तक जो इनकी सुपर ऐप है उसको लॉन्च कर सकता है और उस सुपर ऐप लॉन्च के बाद जो टाटा के सभी प्रोडक्ट्स हैं वो एक ही ऐप पर हमें उपलब्ध होंगे। तो वहाँ भी जो TTML है वो एक अच्छी भूमिका निभा सकता है। अभी अगर मैं फ़िलहाल की बात करूँ तो आप सभी को पता है कि आज की डेट में तो जो TTML है वो लॉस ही क्रिएट कर रहा है। अगर मैं दिसंबर 2018 से आपको डाटा दिखाऊं तो आप देख सकते हैं 409 करोड़ का लॉस था। उसके बाद एक बार बीच में 508 करोड़ का प्रॉफिट, 80 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। <clears throat> उसके बाद दोबारा जून 19 में दो सौ उनतीस करोड़ का लॉस हुआ। सितंबर 19 में तो तेईस सौ चौंतीस करोड़ का लॉस हुआ। उसके बाद दिसंबर 19 में दो सौ सतहत्तर करोड़ का लॉस हुआ। मार्च 2020 में आठ सौ चौहत्तर करोड़ का लॉस, then one zero six nine crore, three four one crore, two nine eight means अभी जून में थ्री वन एट और सितंबर में थ्री वन फोर मीन्स लगातार अगर मैं ओवरऑल एक कंक्लूजन निकालूं तो पिछले 40 क्वार्टर में से उनतालीस क्वार्टर में ये जो शेयर है वो लॉस ही बुक कर रहा है। बट आगे आने वाले समय में जो टाटा के प्लान्स हैं, जो टाटा सन्स, इनको लगातार मीन्स सपोर्ट कर रहा है। टाटा सन्स इसमें लगातार इन्वेस्ट कर रहा है, इसको बचाने की भरपूर कोशिश की जा रही है, तो आगे शायद इस शेयर के दिन बदल सकते हैं। बट अभी की कंडीशन में इस शेयर में जो ऑपरेटर्स लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, वो ही शेयर को अपनी मन मर्जी से ऊपर बढ़ा रहे हैं और अब उसमें दो दिन से Lower Circuit में शेयर ये चल रहा है। तो मेरे हिसाब से आप प्लीज़ अपनी कैपिटल को सेव करें, फ्रेश एंट्री की बिल्कुल भी सलाह नहीं है, फ्रेश एंट्री से दूर रहें। और जो लोग जिन्होंने हायर लेवल पर खरीद लिया है वो थोड़ा वेट करें, डेढ़ सौ के लेवल के आसपास, थोड़ा डेढ़ सौ से एक सौ चालीस के आसपास जाकर ये शेयर बाउंस बैक कर सकता है, बट वहाँ कुछ टाइम ये कंसोलिडेट भी हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज की वीडियो में एक छोटी सी अपडेट जो मेरे रिव्यूज़ हैं TTML share के बारे में, वो मुझे आपको देने थे। आपको कैसे, आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप भी अपने रिव्यूज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।